जय हिंद। आज के क्लास में हम लोग भूगोल विषय के महत्वपूर्ण लघु उत्तरीय प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। और आज का जो क्लास है पांचवा क्लास है। परीक्षा के दृष्टिकोण से जो अति महत्वपूर्ण दो अंक स्तरीय प्रश्न है जो पिछले दिनों से हम लोग चर्चा करते आ रहे हैं। इससे पहले हम लोगों ने चार क्लास और लिया था, ये पांचवा क्लास है और ये लघु उत्तरीय प्रश्न का अंतिम क्लास है। तो आइए प्रारंभ करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, परिवहन किन किन क्रियाकलापों को अभिव्यक्त करता है? परिवहन किन किन क्रियाकलापों को अभिव्यक्त करता है? परिवहन के तीन प्रमुख प्रकारों का नाम बताइए। आपका उत्तर होगा परिवहन तृतीयक क्रियाकलापों को अभिव्यक्त करता है। परिवहन तृतीयक क्रियाकलापों को अभिव्यक्त करता है और परिवहन के तीन प्रकार हैं। नंबर एक स्थल परिवहन, नंबर दो जल परिवहन, नंबर तीन वायु परिवहन। अगला प्रश्न है, पाइपलाइन परिवहन के लाभ को लिखें। पाइपलाइन परिवहन के लाभ को लिखें। आप लिखेंगे पाइपलाइन परिवहन के निम्नलिखित लाभ हैं। नंबर एक, इसके द्वारा जल, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस बड़ी आसानी से लंबी दूरी तक ढोया जाता है। दूसरा, इसके संचालन तथा रख रखाव में बहुत कम खर्च आता है। तीसरा, यह परिवहन के अन्य सभी माध्यमों से सस्ता है। चौथा, इसमें वस्तु की आपूर्ति लगातार बनी रहती है। और पांचवा लाभ है, इसे बड़ी आसानी से पहाड़, पठार, जंगल, झील, सागर, महासागर में लगाया जा सकता है। अगला प्रश्न है, पाइपलाइन परिवहन की हानि को लिखें। पाइपलाइन परिवहन की हानि को लिखें। आप उत्तर लिखेंगे, पाइपलाइन परिवहन के निम्नलिखित हानियां हैं। पहला, इसके द्वारा केवल द्रव्य पदार्थ को ही ढोया जा सक-, जा सकता है। दूसरा, पाइपलाइन परिवहन के सुरक्षा तथा मरम्मत का कार्य बड़ा कठिन है। तीसरा, इससे कभी भी बड़ी दुर्घटना की संभावना है।
अगला प्रश्न है, संचार से क्या तात्पर्य है? संचार से क्या तात्पर्य है? आपका उत्तर होगा, संदेशों का आदान प्रदान संचार कहलाता है। साधारण अर्थों में संदेशों का आदान प्रदान संचार कहलाता है। संचार वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्तियों के विचार, दर्शन और संदेशों का स्थानांतरण एक स्थान से दूसरे स्थान अथवा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के बीच होता है। अगला प्रश्न है, भारत में वायु परिवहन में, भारत में वायु परिवहन के क्षेत्र में एयर इंडिया तथा इंडियन के योगदान की विवेचना करें। आपको बता दें, एयर इंडिया और इंडियन जो है, इंडियन एयरलाइंस का नाम केवल इंडियन कर दिया गया है। तो प्रश्न है, भारत में वायु परिवहन के क्षेत्र में एयर इंडिया तथा इंडियन के योगदान की विवेचना करें। आपका उत्तर होगा, भारत में एयर इंडिया यात्रियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय वायु परिवहन की सुविधा प्रदान करता है, जबकि इंडियन घरेलू वायु परिवहन के क्षेत्र में अपनी सुविधाएं व सेवाएं देता है। अगला प्रश्न है, पूरब पश्चिम एवं उत्तर दक्षिण गलियारा क्या है? पूरब पश्चिम एवं उत्तर दक्षिण गलियारा क्या है? आपका उत्तर होगा, पूरब पश्चिम एवं उत्तर दक्षिण गलियारा भारत की दूसरी महत्वपूर्ण सड़क परियोजना है। पूरब पश्चिम एवं उत्तर दक्षिण गलियारा भारत की दूसरी महत्वपूर्ण सड़क परियोजना है। उत्तर दक्षिण गलियारा जम्मू कश्मीर के श्रीनगर तथा तमिलनाडु के कन्याकुमारी को जोड़ती है, जिसकी लंबाई 4016 किलोमीटर है तथा पूरा पश्चिम तथा पूरा पश्चिम गलियारा जो असम से सिलचर, असम के सिलचर को गुजरात के पोरबंदर से जोड़ती है, जिसकी लंबाई चार छत्तीस सौ चालीस किलोमीटर है। मतलब उत्तर दक्षिण गलियारा की लंबाई 4016 किलोमीटर है और पूरा पश्चिम गलियारा की लंबाई 3640 किलोमीटर है। अगला प्रश्न है, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना से आप क्या समझते हैं? स्वर्णिम चतुर्भुज योजना से आप क्या समझते हैं? आपका उत्तर होगा, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना एक सड़क परियोजना है। स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना योजना एक सड़क परियोजना है जो देश के तेरह राज्यों, चार महानगरों जैसे दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को चार और छह लेन से जोड़ती है। इसकी लंबाई अंठावन सौ छियालीस किलोमीटर है। इस परियोजना की शुरुआत उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में अटल बिहारी वाजपेयी के द्वारा किया गया और यह परियोजना 2012 में पूरा हो गया।
अगला प्रश्न है, मुक्त आकाश नीति क्या है? मुक्त आकाश नीति क्या है? आप उत्तर लिखेंगे, भारत सरकार ने वायु परिवहन के क्षेत्र में प्रतिस्पर्धा को बढ़ाने के लिए, भारत सरकार ने वायु परिवहन के क्षेत्र में प्रतिस्पर्धा को बढ़ाने के लिए अप्रैल उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी में मुक्त आकाश नीति को अपनाया। इसका उद्देश्य, इसका मुख्य उद्देश्य भारतीय अभिग्रहण को सहायता देना और विश्व बाजार में उनके प्रतिधारण को अधिक प्रतियोगितापूर्ण बनाना है। अगला प्रश्न है, भारत के विदेशी व्यापार की प्रमुख विशेषता को लिखें। भारत के विदेशी व्यापार के प्रमुख विशेषता को लिखें। आप लिखेंगे, भारत के विदेशी व्यापार की प्रमुख विशेषता निम्नलिखित हैं। भारत के विदेशी व्यापार की प्रमुख विशेषता निम्नलिखित है। नंबर एक, भारत का कुल विदेशी व्यापार निरंतर बढ़ रहा है। दूसरा, भारत का अधिकांश विदेशी व्यापार समुद्री मार्ग द्वारा होता है। नंबर तीन, भारत में विदेशी व्यापार घाटा तेजी से बढ़ रहा है। नंबर चार, भारत विश्व व्यापार में भारत के विदेशी व्यापार का योगदान लगभग दो प्रतिशत है। नंबर पांच, भारत के आयात व्यापार में पेट्रोलियम आयात बढ़ रहा है। अगला प्रश्न है, पतन और पोताश्रय में क्या अंतर है? पतन और पोताश्रय में क्या अंतर है? आपका उत्तर होगा, पतन समुद्र तट पर स्थित उस स्थान को कहते हैं जहां पर जहाज सामान को उतारने और लादकर ले जाने के लिए खड़ा होता है, जबकि पोताश्रय उस स्थान को कहते हैं जहां जहाज मरम्मत एवं साफ सफाई के लिए खड़ा होता है। अगला प्रश्न है, पृष्ठ प्रदेश का अर्थ स्पष्ट करें। पृष्ठ प्रदेश का अर्थ स्पष्ट करें। आपका उत्तर होगा, एक बंदरगाह के प्रभाव क्षेत्र को उसका पृष्ठ प्रदेश कहा जाता है। एक बंदरगाह के प्रभाव क्षेत्र को उसका पृष्ठ प्रदेश कहा जाता है क्योंकि यह बंदरगाह की भूमि की ओर विस्तृत वह भाग होता है जिसे निर्यात की जाने वाली वस्तुओं का संग्रह होता है तथा आयात की जाने वाली वस्तुओं का वितरण होता है। मतलब बंदरगाह के प्रभाव क्षेत्र को पृष्ठ प्रदेश कहते हैं। इसके अंतर्गत आयात की जाने वाले वस्तु का विस्तृत भाग होता है, आयात की जाने वाली वस्तु को इकट्ठा किया जाता है और निर्यात किए जाने वाली वस्तु का वितरण किया जाता है। अगला है, भारत के द्वारा आयात किए गए प्रमुख वस्तुओं का नाम लिखें। भारत के द्वारा आयात किए गए प्रमुख वस्तुओं का नाम लिखें। उत्तर होगा, भारत के द्वारा आयात किया गया प्रमुख वस्तु है पेट्रोलियम से संबंधित पदार्थ, सोना चांदी, इलेक्ट्रॉनिक वस्तुएं, रसायन, मोती और बहुमूल्य पत्थर, परिवहन के उपकरण। अगला प्रश्न है, भारत के पूर्वी तट पर स्थित बंदरगाह का नाम लिखिए। भारत के पूर्वी तट पर स्थित बंदरगाह का नाम लिखिए। आपका उत्तर होगा, भारत के पूर्वी तट पर स्थित प्रमुख बंदरगाह निम्नलिखित हैं: कोलकाता, हल्दिया, पारादीप, विशाखापट्टनम, चेन्नई और तूतीकोरिन। अगला प्रश्न है, प्रदूषण और प्रदूषक में क्या अंतर है? प्रदूषण और प्रदूषक में क्या अंतर है, क्या भेद है? आप लिखेंगे, पर्यावरण का वह कोई परिवर्तन, पर्यावरण का वह कोई परिवर्तन जो पर्यावरण में गिरावट का कारक होता है प्रदूषण कहलाता है। इसके विपरीत प्रदूषण उत्पन्न करने वाले पदार्थ को, प्रदूषण उत्पन्न करने वाले पदार्थ को प्रदूषक, प्रदूषक कहा जाता है। अगला प्रश्न है, वायु प्रदूषण के स्रोत, प्रमुख स्रोतों को लिखें। वायु प्रदूषण के प्रमुख स्रोतों को लिखें। आपका उत्तर होगा, वायु प्रदूषण के प्रमुख स्रोत निम्नलिखित हैं: जीवाश्म ईंधन जैसे कोयला, पेट्रोलियम एवं डीजल का दहन, खनन, औद्योगिक प्रक्रम, ठोस कचरा निपटान, वाहित मल निपटान। अगला प्रश्न है, भारत में नगरीय अपशिष्ट निपटान से जुड़ी प्रमुख समस्याओं का उल्लेख करें। भारत में नगरीय अपशिष्ट निपटान से जुड़ी समस्याओं का उल्लेख करें। उत्तर होगा, भारत में नगरीय अवशिष्ट, भारत में नगरीय अवशिष्ट निपटान की प्रमुख समस्या निम्नलिखित हैं। नंबर एक, कचरा का बिना समुचित निपटान के छोड़ दिया जाना। नंबर दो, गलियों में, घरों के पीछे तथा खुली जगह पर कचरा का जमा होना। अगला प्रश्न है, भूनिम्नीकरण क्या है या भूनिम्नीकरण से आप क्या समझते हैं? भूनिम्नीकरण क्या है या भूनिम्नीकरण से आप क्या समझते हैं? आपका उत्तर होगा, भूनिम्नीकरण का सामान्य अर्थ भूमि की गुणवत्ता में होने वाली कमी है। भूनिम्नीकरण का सामान्य अर्थ भूमि की गुणवत्ता में होने वाली कमी है। मृदा प्रदूषण, मृदा अपरदन, लवणता, जलाक्रांति आदि कारणों से भूमि की उत्पादकता में कमी आना भूनिम्नीकरण कहलाता है। अगला प्रश्न है, स्मॉग क्या है? स्मॉग क्या है? उत्तर होगा, स्मॉग जिसे धुआरे भी कहते हैं, स्मॉग जिसे धुआरे भी कहते हैं, धूल, धूम और कोहरा के सम्मिलित रूप को स्मॉग कहते हैं। इसका मूल कारण शहरीकरण और औद्योगिकरण है।
अगला प्रश्न है, जल प्रदूषण के रोकथाम के उपाय को लिखिए। जल प्रदूषण के रोकथाम के उपाय को लिखिए। आपका उत्तर होगा, जल प्रदूषण के रोकथाम के प्रमुख उपाय निम्नलिखित हैं। नंबर एक, शहरी कचरा तथा औद्योगिक कचरा को प्रबंधन के बाद नदी में प्रवाहित करना। दूसरा, मेडिकल कचरा को नदी में प्रवाहित नहीं करना। तीसरा, नदी में डिटर्जेंट का प्रयोग नहीं करना। चौथा, नदी के किनारे मुर्दा को नहीं जलाना। पांचवा, नदी के किनारे मलमूत्र त्याग नहीं करना। अगला प्रश्न है, उसके अलावा है गंदा कपड़ा और मवेशी को नदी में नहीं धोना। अगला प्रश्न है, मृदा प्रदूषण क्या है, इसके कारण लिखिए। मृदा प्रदूषण क्या है, इसके कारण लिखिए। आप लिखेंगे, मृदा में अवांछनीय एवं हानिकारक पदार्थों के मिल जाने से, मृदा में अवांछनीय एवं हानिकारक पदार्थों के मिल जाने से मृदा की गुणवत्ता में कमी आ जाना मृदा प्रदूषण कहलाता है। मृदा प्रदूषण के प्रमुख कारक हैं मृदा में रासायनिक उर्वरक और कीटनाशक दवा का प्रयोग, दूसरा मृदा अपरदन, तीसरा मृदा में शहरी एवं औद्योगिक, मृदा में शहरी औद्योगिक एवं घरेलू कचरा को फेंकना। अगला प्रश्न है, गंगा और यमुना। प्रश्न है, गंगा और यमुना भारत की दो सर्वाधिक प्रदूषित नदियाँ हैं, परीक्षण करें। गंगा और यमुना भारत की दो सर्वाधिक प्रदूषित नदियाँ हैं, परीक्षण करें। आपका उत्तर होगा, गंगा और यमुना भारत की दो सर्वाधिक प्रदूषित नदियाँ हैं, क्योंकि भारत, क्योंकि उत्तर भारत के सभी बड़े औद्योगिक शहर जैसे कानपुर, पटना, आगरा, दिल्ली आदि इन्हीं नदियों के किनारे, मतलब गंगा और यमुना के किनारे हैं। इन शहरों के सभी शहरी, औद्योगिक और मेडिकल कचरा इन्हीं नदियों में प्रवाहित होती है। इस कारण गंगा और यमुना देश की, मतलब भारत की सबसे ज्यादा प्रदूषित नदी है। अगला प्रश्न है, अम्लीय वर्षा क्या है? अम्लीय वर्षा क्या है? आपका उत्तर होगा, औद्योगिक एवं नगरीकृत क्षेत्रों में, औद्योगिक एवं नगरीकृत क्षेत्रों में जीवाश्म ईंधन के जलने से भारी मात्रा में वायुमंडल में सल्फर तथा नाइट्रोजन के ऑक्साइड छोड़े जाते हैं। औद्योगिक एवं नगरीकृत क्षेत्रों में जीवाश्म ईंधन के जलने से भारी मात्रा में वायुमंडल में सल्फर तथा नाइट्रोजन के ऑक्साइड छोड़े जाते हैं। वर्षा होने पर वर्षा जल जब इन नक्श, जब इन इनके साथ क्रिया कर क्रमशः सल्फ्यूरिक अम्ल तथा नाइट्रिक अम्ल के साथ भूपटल पर बस बरसता है, तो इस प्रकार के वर्षा को अम्लीय वर्षा कहते हैं। मतलब कहता अम्लीय वर्षा क्या है, तो औद्योगिक एवं नगरीकृत क्षेत्र में जीवाश्म ईंधन के जलने से भारी मात्रा में वायुमंडल में सल्फर तथा नाइट्रोजन के ऑक्साइड छोड़े जाते हैं। वर्षा होने पर वर्षा जल जब इन इनके साथ मिलकर क्रिया कर क्रमशः सल्फ्यूरिक अम्ल तथा नाइट्रिक अम्ल के साथ भूपटल पर बरसता है, तो इस प्रकार के वर्षा को अम्लीय वर्षा कहते हैं। अगला प्रश्न, धूम्र कोहरा क्या है? धूम्र कोहरा क्या है? उत्तर, महानगरों में उद्योगों या वाहनों के निष्कासित धुआं पर्याप्त मात्रा में वायु में मिल जाता है। महानगरों में उद्योगों या वाहनों से निष्कासित धुआं पर्याप्त मात्रा में वायु में मिल जाता है। इन नगरीय क्षेत्रों में जब शीतकाल में कोहरा पड़ता है तो कोहरा और धुआं के मिश्रण से यह मिश्रण से यह और घना हो जाता है, जिसे धूम्र कोहरा के नाम से जानते हैं। तो आज के क्लास में इतना ही। इससे आगे के टॉपिक पर या भूगोल के जो दीर्घोत्तरीय प्रश्न हैं उसके बारे में चर्चा अगले क्लास में करेंगे। धन्यवाद।